पुलिस ने की जब आपको बता दे रिवाजिले की पुलिस ने इन दिनों नसे की खिलाफ एक अभियान सा चला रखा है जिसके चलते हर दूसरे या तीसरे दिन कॉरेक्स की एक बड़ी खेप पुलिस की हाथ लग रही है कभी प्रियागराज से आने वाली नसीली सिरप चागाट सुहागी में पकड़ी जाती है या फिर मिर्जापूर बनारत से आने वाली नसीली सिरप हनुमरा मौगंज के रास्ते में फकड़ी जाती है ऐसा ही कुछ हुआ एक बार फिर खटकरी चौकी को सुचना मिली थी नसीली सिरप की खेप आने वाली है चौकी ने इसकी जानकारी अपने उच अधिकारी को दी साहपूर थाने की पुलिस को भी इसके बारे में सूचित किया गया खटकरी पुलिस जब मौके पर पहुँची तो अहां पर एक सियाज गारी उनको मिली पुलिस का मानना है कि नसीली सिरप लाने वालों को इस बात की जानकारी सायद हो गई थी कि पुलिस उनके पीछे है वह गारी छोनकर भाग गए पुलिस ने गारी के अंदर से 1080 CC नसीली सिरप बरामत करने में सफलता पाई है वहीं पुलिस ने एक गारी भी जब्त कर ली है नसीली सीरप की कीमत लगबक 16,000 आंकी की जा रही है वहीं गारी की कीमत 9-10 लाग के बीज बताई जा रही है इस बारे में हमने रिवा के डिशनल स्विसी उक्मार वर्मा से बात की सुनिए पुरे मामले को लेकर उन्होंने क्या कुछ जानकारी दी है प्रियाग एस्पिस न्यूज के लिए रिवा से रोहित पाठिल की खास रिपोर्ट आपकी ख़बर हमारी नजर इसा लग रहा है कि पुलिस के आनी की सुचना मिल गई जिसके गाण से आरूपी वहां से भागने में सफल रहा पुलिस को उस गाड़ी की तलाची में दस तो अस्टी सीसी कॉरेक्स मिली है नौपेटियों में थी जिसकी कीमत करीई एक लास 12 2000 कि आस पास है और जो जो इस बाहन में मिला वह स्याज का रह मारूती का तो पुलिस नहीं मारूती का वह bevorस्ट वहाँ इसकी कीमत करीई बुभ नौदास लाग कि आस पास है अभी आरूपी के बारें सिलल गई करल है तlingen पुलिस को